हाय गाइस, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आपके लिए लेकर के आई हूँ पांच ऐसे अमेजिंग आइडियाज़ जो कि हम पुराने कपड़ों को रीयूज करेंगे और कुछ जो है बचे हुए कपड़े हैं सिलाई में से उनका रीयूज करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना। तो देखिए, सबसे पहले मैंने इस तरीके से देखिए ढाई ढाई इंच की चौड़ी ये पटिया कट करके ले ली है। ये कतरन में से निकाली है मैंने। और फिर देखिए सत्रह बाई सत्रह इंच का एक पीस ले लिया है जो कि पूरा प्लेन है। तो देखिए इसके किनार के ऊपर हमें छोटे छोटे पीस कुछ इस तरीके से रखने हैं और कुछ इस तरीके से जो है हम सील कर अटैच कर लेंगे। अच्छे से अटैच कर लेंगे इसको तीनों तरफ से सील कर। अब ये एक्स्ट्रा है, इसको कट कर देंगे। अब देखिए हमको क्या करना है, ऐसे रखनी है एक छोटी सी कतरन और, और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। इसको सीधा करेंगे, सीधा करके फिर से इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे, फिर से इस तरीके से देखिए अटैच करते जाएंगे और इस तरीके से जो है इसको हम पूरे को कवर कर लेंगे प्लेन कपड़े को। ये देखिए, और अब देखिए उल्टा करके इसको जो है हम इस तरीके से कटिंग कर देंगे। जैसे नीचे वाले कपड़े की शेप है वैसे ही इसकी भी शेप लेकर आएंगे। और अब देखिए हमको क्या करना है, मैंने ये दो पीस लिए हैं तो इनकी इनका मेजरमेंट देखिए कुछ पाँच इंच एक्स्ट्रा है इस ऊपर वाले पीस से। तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से देखिए फोल्ड करेंगे इनको एक तरफ से और इसको ऐसे रख देंगे इसके ऊपर। और इसके करनी है तो इसको फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं थी। दूसरे पीस को कुछ इस तरीके से रखेंगे और अब देखिए हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे कुछ इस तरीके से। चारों तरफ हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे और अब हम इसको सीधा कर लेंगे किनौर को अच्छे से बाहर निकालते हुए। तो गाइज इसके अंदर हम अपना कोई भी कुशन डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारा प्यारा सा कुशन कवर बनकर तैयार हो जाता है बिल्कुल जीरो कॉस्ट में। अब सेकंड आइडिया के लिए मैंने एक पुरानी कुर्ती ली है। अब इस कुर्ती को हम फैला लेंगे कुछ इस तरीके से और ऊपर से हम चौदह इंच पे मार्क करेंगे यहाँ पर। और गाइज इस कुर्ती का कलर जो है वीडियो में जो इसका कलर है वो नहीं आ रहा है। कुर्ती का कलर बहुत ही प्यारा है तो इसको मैंने वेस्ट नहीं किया, बट ये टाइट पड़ गई थी तो इसीलिए मैंने सोचा इसका कुछ यूज कर सकते हैं। सो गाइज देखिए यहाँ से एक इंच हमको जो है ऊपर की तरफ इस तरीके से मार्किंग करके यहाँ से कटिंग कर लेना है।
अब देखिए ये जो कुर्ती है लंबाई में इस तरीके से कट की थी, लेकिन हमको क्या करना है, अब इसको साइड से चाक ओपन करके और ये साइड से देखिए इस तरीके से रखेंगे यहाँ पर, और इसमें इस तरीके से गैदर्स बनाकर जो है हम इसको अटैच करेंगे यहाँ पर। तो देखिए गैदर्स हमको कुछ इस तरीके से बनानी है, हम एक बड़ी सिलाई लगा लेंगे और उसमें देखिए इस तरीके से एक धागे को खींचेंगे तो ये देखिए इस तरीके से गैदर्स बन जाएंगे इसमें। अब हमको क्या करना है, कुछ इस तरीके से देखिए इसके साथ में अटैच कर देंगे यहाँ पर, और दोनों पार्ट मैंने अटैच कर लिया। फिटिंग की सिलाई लगा देंगे नीचे तक। तो ये देखिए प्यारा सा टॉपर बनकर तैयार हो जाता है। अब नेक्स्ट आइडिया के लिए देखिए फिर से मैंने एक मीटर कपड़ा लिया है और देखिए यहाँ से तीस इंच की लंबाई है डबल फोल्ड में, और ये राजपूती जो कुर्ती होती है उसका कपड़ा है। आपके पास कोई भी कपड़ा हो आप यूज कर सकते हो। तो देखिए यहाँ तक हमको लेंगे लेना है, यहाँ से ग्यारह इंच की लंबाई पे मार्क करेंगे, यहाँ पर हम पाँच इंच पे मार्क करेंगे, यहाँ पर भी पाँच इंच पे मार्क करेंगे, दोनों को मिला देंगे। यहाँ से मैंने सात इंच लिया है, यहाँ से छः इंच लिया है। यहाँ पर देखिए एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए, आर्म होल्स की हल्की सी गोलाई दे देंगे और यहाँ से कुछ इस तरीके से इसकी कटिंग कर देंगे। अब हमको सेकंड पार्ट लेना है, तो देखिए सेम तरीके से डबल फोल्ड कपड़ा लेंगे और मार्किंग करके इसको हटा देंगे और यहाँ से इसकी कटिंग कर लेंगे। अब दोनों को एक साथ रखेंगे, चौड़ाई रखेंगे दो इंच की, लंबाई रखेंगे तीन इंच की, गोलाई दे देंगे यहाँ पर बॉक्स बनाकर और यहाँ से कटिंग कर देंगे। अब ये आगे वाला पार्ट है तो हाफ इंच डाउन कर देंगे इसके आर्म होल्स को, इसको साइड में रखेंगे। तो ये देखिए हमारा फोर्टी थ्री इंच है, डबल फोल्ड है ये, करने की साइड मेरी तरफ है, फोल्डेड साइड ये इधर है। अब देखिए ये फोर फोल्ड हो गया है। अब हमें किनौर के ऊपर साढ़े तीन इंच पे मार्क कर लेना है, ये मार्क हमको पूरे में राउंड में कर लेना है। अब हमका हमारा जो है यहाँ से उन्नीस इंच आ रहा है हमारे मेजरमेंट के अकॉर्डिंग, तो देखिए उन्नीस इंच पे इस तरीके से राउंड में मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए गाइस यहाँ से कम पड़ गया तो हमको एक इंच कम करना पड़ेगा। तो इस तरीके से देखिए अठारह इंच पे हमने मार्किंग कर ली है और यहाँ से कटिंग कर दिया है, ऊपर से भी और नीचे से भी। अब इसको फैला लेंगे कुछ इस तरीके से। तो देखिए बैक पार्ट है ये चोली का और यहाँ से तीन इंच पे मार्किंग करके कट कर दिया है। अब एक पीस और रखेंगे यहाँ पर, और एक मैंने देखिए छोटी सी लुप बनाई है अंदर की तरफ इस तरीके से रख के फिर इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। किनौर पे कट लगा के इसको अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। तो ये बैक पार्ट है गाइज, और ये वाली जो ड्रेस बन रही है ये आठ से दस साल की लड़की के लिए बन रही है। अब देखिए दोनों के शोल्डर आपस में अटैच कर देंगे और फिर देखिए इसके ऊपर हमने जो है वाइट कलर की पाइपिंग निकाली है, डबल फोल्ड कपड़ा रखा है इसके ऊपर मैंने ये उरेब शेप में और फिर अटैच कर दिया है। फिर छोटे छोटे कट लगा देंगे पूरे राउंड में और इसको जो है हम अंदर की साइड फोल्ड करते हुए पतली सी पाइपिंग निकाल कर इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे कुछ इस तरीके से। इसमें वाइट कलर जा रहा था, जो उसमें बूटी थी उसमें वाइट कलर था और वैसे भी डार्क ब्लू कलर है तो वाइट कलर इसके ऊपर अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से देखिए हमने आर्मोल्स में भी फिनिशिंग दे दी है उरेब शेप की पट्टी से। अब 22 इंच लंबी 4 इंच चौड़ी एक पट्टी, दो पट्टी ली है हमने इस तरीके से। डबल फोल्ड करके किनोर पर सिलाई लगा देंगे दोनों के। अब देखिए यहाँ पर जो है मैंने 12 इंच की हमारी फिटिंग है तो इस तरीके से 12 इंच पे इस तरीके से कट लगा लिए हैं। कमर जो है इसकी इस तरीके से 12 इंच आ रही थी डबल फोल्ड में। अब देखिए ये दो मैंने जो है पट्टी तैयार की है जो कि हमें यहाँ पर रख के और फिर जो है फिटिंग की सिलाई लगानी है। दोनों तरफ ये पट्टी रख देंगे, नीचे से आधा इंच ऊपर रखी है मैंने ये पट्टी और फिटिंग की सिलाई लगा दी है। अब इसको हम सीधा कर लेंगे और अब देखिए जो चोली हमने रेडी की है उस चोली को लेंगे और यहाँ पर कट लगा लेंगे। साइड से साइड मिलाते हुए जो है हमें इसको अटैच करना है यहाँ पर कुछ इस तरीके से। एक एक पार्ट पकड़ेंगे दोनों के और इस तरीके से घुमाते जाएंगे और अटैच कर लेंगे। देखिए यहाँ से इस तरीके से मेजर करेंगे तो एकदम फिक्स आ रहा है और इसको अटैच हमें कुछ इस तरीके से करना है। साइड से जो कट लगा रखे हैं वो साइड से साइड मिलाएंगे यहाँ पर। तो गाइस ये ऐसे एक मीटर कपड़ा पड़ा हुआ, वैसे कोई भी काम नहीं आ रहा था ये कपड़ा, और कॉटन का कपड़ा था तो बैग बनाते तो वो ज़्यादा दिन नहीं चलता, लेकिन इस तरीके की जब हम बेबी ड्रेस बना लेंगे तो वो क्या है जो है कि अभी गर्मी आ रही है और कॉटन की प्यारी सी ये फ्रॉक बनकर तैयार हो जाती है। तो आप भी इस तरीके से रीयूज कर सकते हो बेकार पड़े हुए कपड़े का। सेकंड आइडिया के लिए मैंने तीन इंच की चौड़ाई से देखिए यहाँ पर जो है आ, कपड़ा कट किया है और इसकी लंबाई यहाँ से है बारह इंच की। एक्स्ट्रा है तो उसको कट कर देंगे और ये बची हुई कतरन है सिलाई में से उसका मैं यूज कर रही हूँ। इस तरीके से देखिए मैंने चार पीस ले लिए हैं। अब इनको आपस में अटैच कर लेंगे। तो गाइज कमेंट करके भी ज़रूर बताना आपको कौन सा आइडिया अच्छा लगा। ये वाला जो आइडिया है अभी ये तीसरा आइडिया मैं आपको बता रही हूँ। अब देखिए दो पट्टी हमने इस तरीके से रख ली है साइड में और अब देखिए यहाँ से यहाँ पर साइड में इस तरीके से एक पट्टी रखनी है, जितनी इसकी लंबाई आ रही है, चौड़ाई इसकी तीन इंच की है और यहाँ पर अटैच कर देंगे। ये एक्स्ट्रा इसको कट कर देंगे, एक पीस और रखेंगे इधर की साइड और यहाँ पर भी अटैच कर लेंगे। अब इसको सीधा करेंगे। अब देखिए इसका जितना मेजरमेंट आ रहा है उसी के अकॉर्डिंग हमको नीचे से एक पार्ट और कट करना है सेम कलर का, और पाँच इंच हमको एक्स्ट्रा, सात इंच एक्स्ट्रा रखना है सॉरी। तो देखिए इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे, बीच में से कट कर देंगे, फिर यहाँ से किनोर की सिलाई लगा लेंगे, मतलब फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ।
दोनों को फोल्ड कर लेंगे, दूसरा पार्ट है उसको भी फोल्ड कर लेंगे। और देखिए कुछ इस तरीके से सेट करके रख देंगे एक के ऊपर एक, और इस पार्ट को भी इस तरीके से रखेंगे, इसके ऊपर उल्टा। इस पार्ट की उल्टी साइड है वो ऊपर की तरफ है, सीधी साइड नीचे की तरफ है। सीधी साइड दोनों की फेस करते हुए फिर देखिए हम इनको इस तरीके से अटैच कर लेंगे। अब इन इसको हम सीधा कर लेंगे। तो गाइज ये हमारा एक और अलग से डिज़ाइन का हमारा जो है पिलो का कवर बनकर तैयार हो जाता है। बहुत ही प्यारा लुक आया है गाइज, ये आप देख सकते हो। बची हुई कतरन से इस तरीके से हम जो है कुछ ना कुछ रीयूज कर सकते हैं। आप देख सकते हो इसका कितना प्यारा लुक आया है। तो गाइज कमेंट करके ज़रूर बताना कौन सा आइडिया आपको अच्छा लगा है। अब आइडिया फोर्थ की तरफ चलते हैं। तो मैंने डबल फोल्ड में कपड़ा ले लिया है, ये कुर्ती में से बचा हुआ कपड़ा है। और कुछ इस तरीके से देखिए एक बर्तन ले लिया मैंने राउंड में और इसके ऊपर इस तरीके से रख दिया है। अब जैसे मैंने बर्तन का राउंड बनाया है वैसे ही हम इसकी कटिंग कर देंगे। और सेम साइज़ का हमें अस्तर भी चाहिए दो पीस, तो हमने सेम साइज़ का अस्तर भी कट कर लिया है। अब यहाँ से इसकी चौड़ाई दिखाती हूँ मैं, साढ़े दस इंच की है। तो देखिए दो पीस अस्तर हैं, दो मेन फैब्रिक है। तो इनको देखिए हमें कैसे अटैच करना है। इसके ऊपर मेन फैब्रिक को उल्टा रख देना है। उल्टा रखने के बाद हमें जो है राउंड में इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है कुछ इस तरीके से, और दो इंच के लगभग हमको ओपन रखना है। सीधी साइड दोनों की मिलाएंगे। और देखिए नीचे जो अस्तर है उसके ऊपर मैंने पेस्टिंग पेपर चिपका लिया है जिससे फिनिशिंग अच्छी आए। तो इसके ऊपर मैं सिलाई लगा के आपको दिखाती हूँ कि हमको किस तरीके से सिलाई लगानी है इसके ऊपर। तो देखिए सिलाई हमें कुछ इस तरीके से लगानी है, हाफ इंच छोड़ते हुए सिलाई मार्जिन और दो इंच हमको ओपन रखना है जिसमें से हमको इसे सीधा भी करना है। तो देखिए दो इंच ओपन रखा है, उसमें से हमने इसको सीधा कर लिया है और किनौर को अच्छे से बाहर निकालते हुए हमें इसको सीधा करना है जिससे फिनिशिंग अच्छी आए। और ये देखिए अब जो ओपन पार्ट है उसको अंदर की साइड हाफ इंच दबाते हुए जो है हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सेम तरीके से हमको दूसरा पार्ट रेडी कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर हमको एक तरफ से हमें ढाई इंच पे मार्क कर लेना है कुछ इस तरीके से, और इसके ऊपर ढाई इंच पे इसको इस तरीके से ओवरलैप करते हुए रखेंगे। दूसरे पार्ट को सीधी साइड दोनों के ऊपर है और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। अब इसको भी इधर से सील लेंगे अंदर की तरफ से। अब देखिए हमें यहाँ पर जो है तीन इंच पे मार्क करना है कुछ इस तरीके से। अब इसको यहाँ से फोल्ड करके जो है इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे इस तरीके से किनौर के ऊपर। अब यहाँ पर तीन इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे लंबी। जैसे मार्किंग की है वहाँ से हम इसको फोल्ड करेंगे। बाहर की तरफ भी देखिए ये मार्किंग मैंने यहाँ किनौर के ऊपर कर ली है। अब यहाँ से हमको जो है इसको लेस लगानी है। बाहर की तरफ मार्किंग इसीलिए की है ताकि पता रहे कहाँ तक हमको लेस अटैच करनी है। तो इस लेस को जहाँ पर हमने मार्किंग किया है वहाँ तक हमको अटैच करनी है।
अब देखिए हमको क्या करना है, इसको यहाँ से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है बीच सेंटर में से, और यहाँ किनौर के ऊपर सिलाई लगाएंगे। दूसरी तरफ भी सेम तरीके से हम किनौर के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो गाइस ये पांचवा आइडिया है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब देखिए इसको यहाँ से इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर देखिए इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे अंदर तक सुई सी, सुई की सहायता से, और यहाँ पर इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे दोनों तरफ। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब सुई को हटा देंगे। अब देखिए मैंने एक ये लॉक लिया है, इस लॉक को कुछ इस तरीके से अटैच करेंगे। ये लो, ये वाला लॉक आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। आप चाहो तो यहाँ पर वेलक्रो का पीस भी अटैच कर सकते हो। तो इस तरीके से देखिए इसको लॉक करना होता है। दूसरा पार्ट दूसरी तरफ अटैच करेंगे इसका। तो अब देखिए क्या होगा, इस, ये जो पार्ट हमने अटैच किया लॉक का, ये बाहर नज़र आ रहा है। तो इसको हम कैसे छिपाएंगे, एक डिज़ाइन वाला बटन यहाँ पर अटैच कर देंगे सुई धागे की सहायता से। ये देखिए कुछ इस तरीके से, तो ये भी छिप जाएगा यहाँ से और इसका जो है पर्स का लुक भी बहुत प्यारा आएगा। तो गाइज इस तरीके से मैंने ये हैंड पर्स बनाकर तैयार किया है। छोटी सी पाउच बन गई है, लेकिन बहुत ही प्यारी बनी है, बहुत ही यूजफुल बनी है। छोटा सा पीस पड़ा था, उसी से देखिए हमने कितना प्यारा, कितनी प्यारी जो है पाउच मतलब पर्स बनाकर रेडी कर लिया है। तो गाइज कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि ये वाला आइडिया आपको कैसा लगा है। मुझे बहुत पसंद आया, सबसे ज़्यादा पसंद मेरे को ये वाला ही आइडिया आया। आपको कौन सा आया आप कमेंट करके अपनी राय ज़रूर देना। कहीं पर भी कंफ्यूज होते हो तो मुझे उसमें भी कमेंट करके पूछ सकते हो, डेफिनेटली आपके कमेंट का जवाब दूंगी। गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय।